दोस्तो ऐसे सों यूटूब पर चोटे बचे काफी जादा देखना पसंद करते हैं अगर दोस्तो आपको यकीन नहीं होता तो चलिए मैं आप सबी को सर्च करके दिखाता हूँ यूटूब पर तो दोस्तो यहाँ पर मैंने यूटूब को ओपन कर लिया यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ बेबी कीड सोंग तो मैंने बेबी कीड सोंग को जैसे सर्च किया तो इन वीडियो पर आप व्यूज देखिए कितने जबरदस्त व्यूज आए हैं तो इस वीडियो पर आप तो दोस्तों यहां पर आप सभी को एक और वीडियो दिखाता हूँ जिस पर देख सकते हो कितने जबरदस्त व्यूज आए हैं 5.9 बिलियन व्यूज मिलियन में नहीं बिलियन में व्यूज आए हैं तो अगर दोस्तों आप भी यूटूब पर ऐसे वीडियो बनाकर अपलोड करने लग गए तो आप भी यूटूब से काफी अच्छा पैसा कमा सकते हो तो अगर आप भी यूटूब पर बेबी किड्स सोंग की वीडियो बनाकर काम करना चाहते हो विदाउट वोइस विदाउट फेस काम करना चाहते हो तो आज इस वीडियो को बिना स्कीप करके यो बनानी नहीं आएगी क्योंकि इसमें आपको काफी step लेकर वीडियो बनानी पड़ेगी जो कि इस वीडियो में मैं आपको हर एक step हर एक step ऐसे बरीकी से समझाऊंगा जैसे एक छोटे बच्चे को सिखाया जाता है और सबसे बड़ी बात दोस्तों आप मेरी वीडियो तो देख लेते हो लेकिन subscribe like बिल्कुल भी ने कर दो यार आपका एक like एक subscribe करने से क्या आपका कुछ घट जाएगा या आपका कुछ चला जाएगा यार like subscribe कर दिया करो दोस्तों इससे मेरको भी थोड़ा motivate मिलता है और मैं आपको 100% देकर वीडियो बनाके सिखाता हूँ तो यार like subscribe कर दिया करो तो चलिए मैं आप सबी को इस वीडियो में सब कुछ बिल्कुल proof के साथ दिखा चुका हूँ और अब मैं आपको सिखाऊंगा कि वीडियो आपको कैसे बनानी है तो उसके लिए दोस्तों आपको आजाना है Google Chrome में तो सबसे पहला step जो है आपको लेना है baby kid song वोक भी हिंदी में कैसे लेना है तो आपको Google में search करना है chat GPT तो chat GPT आप जैसे search कर लोगे इस पे आपको क्लिक कर लेना है और यहां पर आपको अपनी Gmail ID से इसमें login कर लेना है जैसे login कर लोगे नीचे आपको message box का बटन मिल जाएगा यानि कि जहां पर आप लिखोगे अपना song तो यहां पर आपको क्या लिखना है write a baby kids song in Hindi यहां पर आपने लिखना है write a baby kids song in Hindi और जो यह black arrow दिखा है इस पे आपको क्लिक करना है और आपको chat GPT एक ऐसा song लिखके देगी काफी अच्छा और जितनी बार यहां पर आप लिखोगे ना हर बार आपको अलग song मिलेगा जैसे यहां पर देख सकते हो chat GPT ने पूरा का पूरा song मिरको लिखके दे दिया अब आपको क्या करना है इस song का पहला पैरा आपको यहां से copy करने के बाद यहां पर आपको new tab बना लेना है new tab बनाने के लिए आपको उसके बाद यहां पर लिखना है सुनो AI आपको लिखना है सबसे पहली वेबसाइट आज आएगी और इसमें भी आपको अपनी Gmail ID से login कर लेना है दोस्तों बिल्कुल simple method है ये मसोचना काफी मुश्किल है बिल्कुल simple method है अगर आपने इस वीडियो को बिन स्क्रीप करके देखा समझ लिया तो आप एक ही बार में सीखे काफी सारी वीडियोज बना के काम कर सकते हो तो उसके बाद यहाँ पर आपको option मिलेगा make a song make a song पर आपको click कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी gmail id से login कर लेना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज बताता हूँ इस website में आपको total 40 credit मिलते हैं यानि कि आप एक बार में 40 videos बना सकते हो 40 song बना सकते हो अगर आपको unlimited credit लेने हैं इसमें तो मैं आपको video के end में समझा दूँगा कैसे आपको लेने हैं उसके बाद यहाँ पर आपको button मिलेगा create का नीचे बीच में create का button मिलेगा तो आपको create button पे click कर लेना है जैसे create button पे click करोगे यहाँ पर आपको option मिलेगा यह box का तो जो song आपने chat gpt से copy किया वो यहाँ पर paste कर दो मैंने paste कर दिया अब उसके बाद फिर से आपको आजाना है chat gpt में chat gpt में से दूसरा पहरा copy कर लो copy कर लिया उसके बाद आपको आजाना है यहाँ पर इस पहरे में और यहाँ पर इसको paste कर दो अब create पे click कर दो यह आपको option मिलेगा create का यह देख सकते हो तो create पे आप click करोगे तो आपका एक मिनट के अंदर song बनके radio जाएगा वो भी बिलकुल must song baby kid song तो यहाँ पर देखो processing होना सुरू हो चुकी है और यहाँ पर आपका song easily बन जाएगा बस थोड़ा wait कर लीजेगा और नीचे देखो मेरे 30 credit रह रहे हैं और मैं 30 credit से 30 song बना सकता हूँ लेकिन unlimited credit लेना भी मैं आपको वीडियो के end में सिखाऊंगा तो यहाँ मेरा song बनके ready हो गया मैं आपको सुनाता हूँ देखो बन गया ना बिल्कुल easily song अब इस song को आपको कैसे download करना है उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको option मिलेगा मैं आपको दिखाता हूँ उसके लिए यहाँ पर आपको three dot मिले तो three dot पे आपको click कर लेना है three dot पे जैसे click करोगे download का button आ गया download पे click करना है अब यहाँ पर दो option आपको मिलेंगे audio, video, आपको audio में download करना है तो audio पे जैसे click करोगे three dot पे जाना है download पे जाना है audio पे जैसे click करोगे तो यहां पर दोस्तो आप सभी को क्या करना है अगर आपका यहां पर Google Chrome ना सो हो तो यहां पर आपको More बटन पे क्लिक कर लेना है More बटन पे जैसे क्लिक करोगे आपका Google Chrome सो हो गया तो फिर से आपको Google Chrome पे सो कर देना है अब यहां पर 3.0 आपको मिलेगी त्री डोट पे क्लिक करके इस song को आपको डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड कर लिया अब आपको आजाना है फिर से chat GPT में और यहाँ पर आपको लिखना है write a prompt write a prompt for this song generate generate images यहाँ पर इस तरह लिखना है write a prompt for this song generate image समझे रहे हैं मेरी बाद को generate image तो आपको अगर यह लिखना नहीं आता screenshot ले लो और इस arrow पे click कर दो अब आपको इस song का एक prompt generate करके देगा इस तरीके से तो इस prompt को आपको copy कर लेना है copy करने के बाद आपको फिर से नया टैप बनाना है और यहाँ पर Leonardo AI search कर लो Leonardo AI यहाँ पर आपको search कर लेनी है यह है तिसरी website तो इस पे आपको click कर लेना है और यहाँ पर भी दोस्तों आपको अपनी Gmail ID से login करना है कैसे? create an account पे click कर लेना है google पे click करना है और आपकी जो भी email ID है उससे यहाँ पर आपको login कर लेना है यहाँ पर चलिए मैं कोई भी Gmail ID से login कर देता हूँ और continue बटन पे click करके इस website पे आ जाता हूँ अब उसके बाद यहाँ पर आपको image यहाँ पर create करनी है जो की आप अपने song में use करोगे तो कैसे? चलिए create new image पे click करना है और जो आपने यहाँ पर create new project पे click करके continue पे click करके यहाँ पर easily step है कोई मुश्किल नहीं है दोस्तो continue with google यहाँ पर फिर से continue with google पे जाके अपनी Gmail ID से login कर लिया अब यहाँ पर आपने जो prompt वहाँ से chat GPT से copy किया था वो यहाँ पर आपको पेश करना है create new image पे click कर लेना है create new image पे मैंने click किया और यहाँ से दोस्तो अपना username बना लेना है कोई भी जैसे मैं tag kill बना लेता हूँ मैंने username बना लिया अपना tag kill starting में थोड़ा बहुत आप से कुछ मांगेगा और यहाँ पर कुछ भी option आपको select कर देने है और यहाँ से I confirm करके next बटन पे click कर देना है tag kill username जुरूरी बनाना पड़ेगा आपको starting में यह देखो मैंने username बना लिया available हो गया मैं next बटन पे click कर देता हूँ अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है जो आपने prompt वहाँ से copy किया था वो यहाँ पर आपको paste कर देना है यहाँ पर मैं उसको paste कर देता हूँ इस तरीके से मैंने paste कर दिया अब नीचे आपको option मिलेगा जरनेट तो जरनेट पे मैं क्लिक कर देता हूँ जैसे मैं जरनेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दोस्तो मेरी images आ जाएगी देखो processing होना सुरू हो गई है तो यहाँ पर आपको क्या करना है Leonardo AI में आना है Google से login करना है उसके बाद अपना username बनाना है और और वहाँ पर कुछ भी अपना जो आप पसंद करते हो वो selector के next कर लेना है उसके बाद जो आपने chat GPT से prompt copy किया था जो मैंने बना के दिखाए था वो यहाँ पर paste करके जरनेट पे क्लिक करना है जैसे मैंने किया तो देखो कैसी मस्त मस्त आ गई तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से इसको डाउनलोड कर लूँगा फिर से मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से इसको डाउनलोड कर लूँगा फिर से इस पर क्लिक करूँगा यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा हो गई आपकी image सोंग के लिए उसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है runway runway जैसे लिखोगे सबसे पहली website आपके सामने आजाएगी और try run for free पे click करना है और उपर आपको scroll करना है मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर भी आपको अपनी gmail id से login कर लेना है तो यहाँ पर भी मैं अपनी gmail id से login कर लेता हूँ हर website में आपको अपनी gmail id से login कर लेना है क्योंकि मैं आपको पूरा a to z समझा रहा हूँ कैसे कैसे आपको काम करना है तो यहाँ से मैं इसको skip कर देता हूँ और अब आपको option मिलेगा क्या मैं आपको दिखाता हूं अब यहां पर आपको option मिलेगा एक text to video दिखा देता हूं मैं आपको उपर scroll करना है उपर scroll करना है और यहां पर देखो यह मिलेगा text image to video तो इस पर मैं click करूँगा इस पर जैसे click करूँगा यहां पर दोस्तों देख सकते हो नीचे describe your skin तो इस पर आपको click कर लेना है और यहां पर आपको option मिलेगा upload a file तो upload a file पर आना है आपकी phone की gallery open हो जाएगी तो आपने जो image ली थी वहां से download करी थी वो image यहां पर आपको add कर देनी है जैसे यह देख सकते हो मैंने image add कर ली अब यहां पर processing हो गई इस तरीके से जैसे आपकी image upload हो जाएगी यहां पर उसके बाद आपको क्या करना है नीचे आपको देखो जरनेट का option मिलेगा तो जरनेट पर जैसे click करोगे तो यहां पर थोड़ा सा processing होगा और जो आपकी image है जो आपकी image है वो एक video में convert हो जाएगी मैं आपको example दिखाता हूँ थोड़ा चलिए wait कर लेते हैं मैं आपको A to Z step समझा रहा हूँ कि किस website में क्या करना है इसी तरीके से आपको same तरीका अपनाना है और बना लेना है वीडियो जबारदल तो चलिए यहां पर 30 second हो गई है दोस्तो अगर आपने सच में इस वीडिय से कमाने से कोई भी नहीं रोक सकता समझने मेरे बात को कोई भी नहीं रोक सकता यहां पर आपको पैसे कमाने से 54 परसेंट हो गई थोड़ा और wait कर लीजिए यहां पर मैं आपको A to Z सिखा रहा हूँ बिलकुल आपकी आँखो के सामने मैं वीडियो स्क्रीप करके नहीं दि थ्री टोट पे क्लिक करके यहां से इसको डाउनलोड कर लेना देखो ऊपर आपको मिल रहा होगा ना डाउनलोड का मैं आपको स्क्रोल करके दिखाता हूँ यह डाउनलोड का बटन मिलेगा आपको तो इस पे मैं क्लिक करूँगा और मेरी वीडियो डाउनलोड होना काइन मस्चर को open कर लेना है उसके बाद यहां पर आपको वीडियो कैसे अडिट करनी है वो मैं आपको दिखा तो भाई काफी easily है देखो यहां पर काइन मस्चर उपन कर लिया create new पे click करना है 16.9 पे click करके create project पे click कर लेना है और आपका एक project यहाँ पर create हो जाएगा अब यहाँ पर दोस्तों जो आपने वहाँ पर runway से photos वीडियो में convert की थी वो यहाँ पर app करनी है media पे जाना है यहाँ पर आपको download का button मिलेगा download पे आ जाना है और उसको यहाँ पर add कर लो देखो मैंने add कर ली अब यहाँ पर देखो इस तरीके से अब ये full screen पे नहीं है तो वीडियो पे आपको click कर लेना है pen and zoom पे जाके equal to पे click कर के इसको पूरी screen पे कर लो फिर आगे इस पे click करना है फिर pen and zoom पे जाना है इसको भी पूरी स्क्रीन पे कर लो फिर आपको next पे क्लिक करना है यहाँ पर pen and zoom पे जाना है इसको भी पूरी स्क्रीन पे कर लो अब यह पूरी स्क्रीन पे होगी ताकि आपकी वीडियो देखने में अच्छी लगे अब आपने वो song जो बनाया था यहाँ पर एड़ करना है ओडियो पे जाना है अल्बम पे जाना है और यहाँ से डाउनलोड पे आना है और यह देखो यह सोंग आ गया अब देखो मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ बन गया न जवर्दस अब मैंने एक ही वीडियो आपको दिखाई है आप अलग-अलग फोटो की वहां से वीडियो जरनेट कर सकते हो और इस तरीके से बेबी किड सोन की वीडियोस बना के आप काम कर सकते हो अब दोस्तों अगर आपको किसी भी वेबसाइट में यहां पर 20 क्रेडिट मिले, 30 क्रेडिट मिले या फिर 10 क्रेडिट मिले उसको अनलिम्टिड में कैसे कनवर्ट करना है उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है गूगल क्रोम में जाके सर्च करना है यहां पर टैम्प में और उस temple website में आपको unlimited Gmail ID मिल जाएगी और उनी से login करकरके आप unlimited यहाँ पर credit ले सकते हो तो ऐसे वीडियोज बनाओ काफी जबर दस पैसा कमाओगे तो आज की वीडियो में दोस्तो इतना ही वीडियो पसंद आए आइक करना मिलते नेक्स वीडियो में को अच्छी वीडियो के साथ तब तक लिए दोस्तो जैहीं जबर